बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल के भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी। पंचांग के साथ साथ प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है बुधवार का, तारीख है 13 अप्रैल 2022, चैत्र शुक्ल द्वादशी पर चंद्रमा सिंह राशि और मघा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 5, शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ दिशा रहेगी उत्तर, राहु काल रहेगा दोपहर को बारह बजकर बाईस मिनट से लेकर एक बजकर अट्ठावन मिनट तक गंडमूल नक्षत्र रहेंगे। सुबह पाँच अट्ठावन से लेकर नौ बजकर सैंतीस मिनट तक दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा। दोपहर को दो बजकर दस मिनट से लेकर शाम को चार सत्ताईस तक विशेष क्या स्थिर योग है और बड़ा विशेष पर्व है वामन द्वादशी है। भगवान वामन का, वामन अवतार का विशेष दिन है और आपको बताएंगे विशेष हमारे विशेष उपाय में कैसे निरोगी काया देंगे वामन देव। उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज के साथ में सलाह लेकर ही नया काम शुरू करें, फंसा हुआ पैसा वापस मिलेगा। छात्रों की पढ़ाई अच्छी रहेगी, खास मित्र से मुलाकात होगी, शाम में बाहर घूमने जाएंगे। उपाय ये करें कि छोटी उंगली पर चंदन लगाएं। शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। वेतन वृद्धि के योग हैं, खास काम में भाई बहन से सहयोग मिलेगा, जीवन साथी के साथ संबंध सुधरेंगे, गुस्से और भाषा पर काबू रखें, सेहत को लेकर सतर्क रहें। उपाय ये करें कि गरीब कन्या को हरे मूंग दान करें। शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। नई कारोबारी चुनौतियों से निपटेंगे, रोके हुए काम समय पर पूरे होंगे, हर काम सोच समझ करके करें, पारिवारिक सहयोग मिलेगा, खान पान पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि घर के उत्तर दिशा में तुलसी रखें। शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। व्यर्थ के विवादों से बचे, आर्थिक स्थिति में उतार चढ़ाव रहेगा, खास काम में पिता सहयोग देंगे, घर में खुशी का माहौल रहेगा, संतान से सुख प्राप्त होगा। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार पिस्ता खाएं। शुभ अंक 7 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कारोबारी यात्रा के योग हैं, महिलाएं सेहत पर ध्यान दें, किसी से राज की बातें साझा ना करें, आय वृद्धि के योग हैं, दाम्पत्य में गलतफहमियों से बचें। उपाय ये करें कि गरीब कन्या को सिक्के दान करें। शुभ अंक 6 रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। अचानक धन लाभ के योग हैं, संतान से पूरी मदद मिलेगी, खास लोगों से मुलाकात से लाभ होगा, मित्र पूरा सहयोग देंगे, घरेलू माहौल खुशनुमा रहेगा। उपाय ये करें कि चावल के दाने कर्पूर से जला दें। शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। कारोबारी काम में प्रगति होगी, दफ्तर में माहौल बेहतर रहेगा, संतान की तरफ तारीफ होगी और कामकाज की तारीफ होगी, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेंगे, पारिवारिक रिश्ते मधुर रहेंगे। उपाय ये करें कि इलायची जेब में रखें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। आत्मविश्वास बढ़ा रहेगा, जीवन में बदलाव को लेकर योजना बनाएंगे, सेहत पर ध्यान दें, संतान पक्ष से रिश्ते सुधरेंगे, कलाकारों को सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि घर की उत्तर दिशा में स्टील का बर्तन रखें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। लंबित काम में तेजी आएगी, आर्थिक स्थिति सुधरेगी, पुराने लेन देन से लाभ के योग हैं, छात्रों का मन पढ़ाई से हटेगा, भाई बहन से पूरा सहयोग मिलेगा। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए सूखा धनिया रखें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। कुछ नया करने की सोचेंगे, दफ्तर में व्यर्थ के विवादों से बचें, कोई भी निर्णय जल्दबाजी में ना लें, खान पान पर ध्यान दें, वाहन चलाते समय सतर्क रहें। उपाय ये करें कि मूंग के दाने जेब में रखें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। समाज में सम्मान मिलेगा, खास घरेलू काम में पिता सहयोग देंगे, खर्चों पर काबू रखें, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेंगे, संतान की तरक्की से खुशी होगी। उपाय ये करें कि तुलसी पर जल चढ़ाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बात करेंगे बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की। नौकरी में प्रमोशन के योग हैं, आर्थिक स्थिति सुधरेगी, रचनात्मक कामों में रुचि बढ़ेगी, पुराने दोस्तों के साथ में घूमने जाएंगे, माता के सेहत की चिंता रहेगी। उपाय ये करें कि जेब में इलायची दाना रखें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तो दोस्तों आप समय आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो निरोगी काया देगा आपको। निरोगी काया का मतलब है कि तबीयत बिल्कुल ठीक रहेगी। पहला सुख निरोगी काया कहते हैं ना। देखिए वामन द्वादशी का दिन है, बड़ा खास दिन है और विशेष यह है कि मघा नक्षत्र है, केतु का नक्षत्र है। ऐसे में विशेष इस लाभ का फायदा उठाएं, इसका फायदा उठाएं। आप क्या करें, आप भगवान वामन का पूजन करें और भगवान वामन पर तुलसी पत्ता और मिश्री का भोग लगा दें। सूखा हुआ तुलसी पत्ता हो तो भी चलेगा। और भोग लगे हुए जो भोग लगा हुआ है उसका नित्य थोड़ा थोड़ा सेवन करें। पत्ता चाहे सूख भी जाए और थोड़ी सी मिश्री और थोड़ा सा तुलसी पत्ता उसका नित्य सेवन करें और इस पूरे प्रयोग में विशेष मंत्र का जाप करें। ओम वामनाय नमः। आश्वस्त करता हूँ आपको, निरोगी काया निश्चित प्राप्त होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक देखते रहें आप ही का अपना चैनल astro Tak. इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।